नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 11th क्लास की Geography की NCERT की किताब, दो वीडियोस मैंने अब तक अपलोड की हैं। दूसरी वीडियो के बाद काफ़ी गैप हो गया है। अब मैं तीसरी वीडियो में शुरुआत कर रहा हूं जहां पे मैंने दूसरी वीडियो को छोड़ा था। बहुत लंबे समय से कमेंट्स में और बहुत अलग अलग जगहों पे आप लोगों ने रिक्वेस्ट की है कि सर NCERT Geography को कंटिन्यू करो, तो 11th क्लास की Geography में कंटिन्यू कर रहा हूँ। मैं कोशिश करूंगा कि जल्दी खत्म करूँ। देखिए वीडियोस तो मैं रेगुलरली ला ही रहा हूँ, ठीक है। अब इतना बड़ा सिलेबस है तो थोड़ा समय तो मुझे लग ही रहा है इसको कंप्लीट करने में, ठीक है भाई। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पे पिछली बार जो लास्ट लाइन मैंने आपके साथ डिस्कस की थी वो कुछ ये थी आपकी, A geographer is required to have a broad understanding of the related fields to be able logically to be able logically to integrate them. कहने का मतलब क्या है कि भाई अलग-अलग फील्ड्स में Geography डील करती है, तो एक ज्योग्राफिकर ज्योग्राफर जो Geography की स्टडी करता है वो अलग-अलग फील्ड्स को रिलेट करना उसे आना चाहिए। इस चीज को यहाँ पे आगे हम लोग एलेबोरेट करेंगे। कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो Geography हिस्टोरिकल इवेंट्स को अफेक्ट करती है, ये बात बिल्कुल सही है। आज की डेट में जो भी इवेंट्स हो रहे हैं उनको Geography अफेक्ट कर रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप उत्तराखंड में वो जो ग्लेशियल लेक का आउटबर्स्ट हुआ है, अगर उस इवेंट को देखो तो वो एक ऐसा इवेंट है जो कि आगे आने वाले समय में बहुत लंबे समय तक डिजास्टर मैनेजमेंट में उसको पढ़ा जाएगा। बट वो क्यों हुआ? वो उत्तराखंड की Geography की वजह से और उस Geography में जो नेचुरली इंड्यूस्ड चेंजेस आए हैं उसकी वजह से हुआ है। तो बेसिकली हिस्ट्री में बहुत से ऐसे इवेंट्स हुए हैं जिसमें Geography बहुत मेजर रोल प्ले करती है। हो सकता है कि एंथ्रोपोजेनिक वजह रही हो, उसमें सीधे मैन मेड कॉजेज रखे हो, हो सकता है कि केवल प्योरली नेचुरल कॉजेज की वजह से रहा हो, बट कहीं ना कहीं हिस्टोरिकल इवेंट्स में Geography एक मेजर रोल प्ले करती है। और इस Geography में एक फैक्टर होता है स्पैटियल डिस्टेंस। देखिए भाई, ओवरऑल हिस्ट्री की बात करिए तो spatial distance major role play करता है। स्पैटियल मतलब स्पेस, जगह, ठीक है ना भाई। जगह से रिलेटेड जो भी चीज है उसको आप बोल सकते हो स्पैटियल, ठीक है। तो spatial depth provided defence to many countries. आप देखिए नेपाल का, मैं आपको एक जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं। नेपाल का एक बहुत बड़ा हिस्सा है जहां पे पूरे अंग्रेजी राज में अंग्रेजों का कंट्रोल नहीं रहा। क्यों कंट्रोल नहीं रहा? इसलिए नहीं रहा क्योंकि वहां पे बहुत सारे इलाकों में पहुंचने के लिए आपको बहुत ऊंचाई तक चढ़ना पड़ेगा। अंग्रेजों को वो फीजिबल नहीं लगा तो अंग्रेजों ने वहां पे अटैक ही नहीं किया। सिमिलरली वो जगहें जो कि बहुत दूर हैं या बहुत रिमोट हैं, वहां पे अंग्रेज अगर नहीं जाना चाहें और बाकी कॉलोनियल कंट्रीज नहीं जाना चाहें तो वो नहीं गए। तो स्पैटियल डेप्थ नेचुरली बहुत सी कंट्रीज को डिफेंस प्रोवाइड करती है, ठीक है भाई। तो ओवरऑल वो जगहें जो बहुत ज्यादा दूर थी वहां पे ज्यादा कॉलोनियल कंट्रीज पहुंच के राज नहीं करना चाहती थी। फिर अगर आप बात करो तो जब भी ट्रेडिशनल वॉरफेयर होता था, ट्रेडिशनल वॉरफेयर मतलब प्रॉपर लड़ाई होना, तो पहले तलवार भालों से होती थी, आज की इसमें बंदूकों टैंकों से होती है, ठीक है। जो बड़ी कंट्रीज होती है ना, countries with large size in area gain time at the cost of space.
कुछ इस लाइन को इस प्रकार से समझिए कि जितनी बड़ी कंट्री होगी ज्योग्राफिकल इलाकों में, खासकर पुराने समय की बात कर लीजिए जब मॉडर्न मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन नहीं हुआ कर सकते थे, उस समय पे स्पेस को बचाना बहुत मुश्किल होता था। और जितनी छोटी कंट्री होगी उसको इफेक्टिवली बचाना एक पर्टिकुलर राजा के लिए या कंट्री के एडमिनिस्ट्रेशन के लिए पर्टिकुलरली या फिर रिलेटिवली आसान होता था। फॉर एग्जाम्पल अगर आप बात करो कि एक ऐसी कंट्री जिसके चारों तरफ ओशन ही ओशन हो, तो उसके खिलाफ जंग छेड़ना मुश्किल है। आज की डेट में ये सब चीजें उतनी मुश्किल नहीं है क्योंकि आज की डेट में मॉडर्न मीन्स ऑफ वॉरफेयर आ गए हैं भाई, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, साइबर वॉरफेयर आ गया है, प्लेन्स झटके में उड़ के, अभी चाइना को ऑस्ट्रेलिया पे अटैक करना हो तो 10 मिनट में चाइना के फाइटर जेट्स ऑस्ट्रेलिया पहुंच जाएंगे। इस लेवल की टेक्नोलॉजी हर जगह पे आ चुकी है। बट पुराने जमानों में आपको लगता है कि ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जैसी कंट्रीज के ऊपर ट्रेडिशनल अटैक हो सकता था? नहीं हो सकता था। एक तो इतनी सेक्लूडेड है, दूसरा दोनों तरफ से समुद्र से घुरी हुई है चारों तरफ से, तो इस प्रकार की कंट्रीज के अगेंस्ट वॉर छेड़ना हमेशा से मुश्किल होता था। इंडिया की बात कर लीजिए तो इंडिया इतना ज्यादा परेशान क्यों रहा है बॉर्डर इलाकों में? क्योंकि एक से एक कंट्री हमारे बॉर्डर पे बैठी, चाहे चाइना की बात कर लो, चाहे आप पाकिस्तान की बात कर लो, और अगर आप ऑस्ट्रेलिया को देखो तो चारों तरफ समुंदर ही समुंदर है, कोई एडवर्सरी है ही नहीं, तो उनकी मिलिट्री उतनी स्ट्रांग नहीं, उनको उतना डर है ही नहीं जंगों से। समझ गया बात को? तो भाई दुनिया भर में हिस्टोरिकल इवेंट्स जो भी हिस्ट्री में हुए हैं उनको आप आराम से Geography के साथ कंटेक्ट, कनेक्ट कर सकते हो। Geography कहीं ना कहीं एक रोल प्ले करती है हिस्टोरिकल इवेंट्स को डिसाइड करने में। इंडिया की अगर बात करो तो आप हिमालयाज की बात करो, हिमालयाज ने साइबेरिया से आने वाली ठंडी हवाओं को इंडिया तक पहुंचने में रोका है। कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो हिमालयाज एक ऐसा बैरियर बन के खड़े हैं कि बहुत ज्यादा लोग इंडिया से ना सेंट्रल एशिया और चाइना में जा पाए और ना ही सेंट्रल एशिया, चाइना और रशिया से लोग इंडिया में आ पाए, चूंकि हिमालयाज बीच में खड़े थे। बट कहीं ना कहीं इन हिमालयाज में पासेस थे जिनको क्रॉस करके माइग्रेंट्स और इन्वेडर सेंट्रल एशिया से इंडिया की तरफ आए, बट इतना आसान नहीं था आना। फिर अगर आप सी कोस्ट की बात करो तो कहीं ना कहीं सी कोस्ट ने इस बात को बोला कि इंडिया के लोग ईस्ट के साथ कनेक्ट कर पाए, ईस्ट के लोग वेस्ट के साथ कनेक्ट कर पाए, तो इंडिया के लोग ईस्ट के साथ, साउथ ईस्ट एशिया के साथ, यूरोप के साथ, अफ्रीका के साथ कनेक्ट कर पाए हमारे ओशंस के चलते। ये जो ओशंस में नेविगेशन की टेक्नोलॉजी है, इसका प्रयोग करके बड़ी-बड़ी यूरोपियन कंट्रीज अपनी नेवी के साथ आई और उन्होंने एशिया और अफ्रीका की बहुत सी कंट्रीज को कॉलोनाइज किया। इंडिया भी कॉलोनाइज हुई थी, आपकी इंडोनेशिया, मलेशिया, ये सारी कंट्रीज एक ना एक समय पे कॉलोनाइज हुई थी और इन सब चीजों के में ज्योग्राफिकल फैक्टर्स ने एक मेजर रोल प्ले किया था। ठीक है, तो भाई समुंदर के रास्ते आए तभी तो कॉलोनाइज किया। समुंदर क्या है? एक ज्योग्राफिकल फैक्टर है। तो दुनिया भर में जहां जहां पे जो भी हिस्ट्री रही है, कहीं ना कहीं Geography ने उसके बीच में एक मेजर रोल प्ले किया। फिर every geographical phenomena undergoes change through time. जैसे जैसे समय बीतता जाता है वैसे वैसे ज्योग्राफिकल फिनोमेना भी एक जगह पे टेम्परेरी बदल सकता है। तो एक जगह पे लैंडफॉर्म्स बदल सकते हैं, एक जगह पे क्लाइमेट बदल सकता है, vegetation, economic activity, occupations, cultural development, बहुत सारी चीजें बदल सकती हैं। इनफैक्ट अगर आप बात करो वेजिटेशन की, इकोनॉमिक एक्टिविटी की, ऑक्यूपेशन की, कल्चरल डेवलपमेंट की, तो ये चीजें तो बदलती ही हैं टाइम के साथ। हाँ, हो सकता है क्लाइमेट को बदलने में इतना बड़ा समय लग जाए कि एक ह्यूमन लाइफ स्पैन के हिसाब से Geography को आप उतना ज्यादा कनेक्ट ना कर पाओ उससे।
फिर अगर आप देखोगे many geographical features result from the decision making process by different institutions at a particular point of time. मतलब बहुत सारे ज्योग्राफिकल फीचर्स तो अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस जो सही समय पे डिसीजन लेते हैं उसकी वजह से होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कि कई-कई जगहों पे आर्टिफिशियल आइलैंड बना दिए जाते हैं। ऐसी जगहें जहां पे केवल समुंदर ही समुंदर है, वहां पे आइलैंड बना दिया गया, जमीन बना दी गई, एक प्रकार की मॉडर्न सिटी बना दी गई, ये भी पॉसिबल है। और कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो आप चीजों को टाइम या स्पेस में मेजर करते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको ए जगह से बी जगह जाना है तो या तो आप ये बोलोगे कि भाई ए जगह से बी जगह जाने में हमको 1500 किलोमीटर लगते हैं, या फिर आप ये बोलोगे कि ए जगह से बी जगह जाने में हमको फ्लाइट से दो घंटे लगते हैं। तो स्पैटियल एनालिसिस में दो चीजों का प्रयोग करते हो, या तो आप डिस्टेंस का प्रयोग करते हो या फिर आप टाइम का प्रयोग करते हो। तो अगर ए जगह से बी जगह जाना है तो या तो आप टाइम के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो या आप डिस्टेंस के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो। तो आप देखोगे कि टाइम एक इंपॉर्टेंट पार्ट है ज्योग्राफिकल स्टडीज का। ठीक है भाई। उसके बाद अगर आप देखोगे Geography बहुत सारे और फिनोमिना के साथ जुड़ी हुई है। यहाँ पे बात करते हैं Physical Geography और Natural Sciences की। ये Physical Geography और Natural Sciences के बारे में बात करने से पहले एक फिगर यहाँ पे देखो। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना दोस्तों। सात मिनट बीतने के बाद आपको लाइक बटन दबाने को कह रहा हूं तो जरूर दबाइए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने जेन्युइन डाउट्स पूछ सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे मैं जो भी वीडियोस डालता हूँ यूट्यूब पे उनकी नोटिफिकेशन, चूंकि यूट्यूब हर वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं देता है तो आपको टेलीग्राम ग्रुप पे नोटिफिकेशन मिल जाएगी। साथ साथ ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हो NCERT 6 से ट्वेल्थ की, Geography की, हिस्ट्री, आपकी इकोनॉमी, पॉलिटी, साइंस, इन सब की किताब मैंने आपको कवर करवाई है, तो ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हो। यहाँ पे देखिए क्या बता रखा है, जियोलॉजी और जियोमॉर्फोलॉजी आपस में कनेक्टेड है, मीट्रोलॉजी क्लाइमेटोलॉजी कनेक्टेड है, हाइड्रोलॉजी ओशनोग्राफी कनेक्टेड है, पेडोलॉजी सॉइल Geography कनेक्टेड है, बॉटनी फाइटोज्योग्राफी, जूलॉजी जियोज्योग्राफी। फिर नीचे आ जाइए तो ecology human ecology, environmental science environmental geography, cultural geography anthropology, geographical thoughts philosophy, social geography sociology, history historical geography, political science politicalgeography, फिर पॉपुलेशन Geography डेमोग्राफी, फिर इकोनॉमिक Geography इकोनॉमिक्स। इधर आ जाइए statistical econometrics, quantitative techniques in geography. तो बेसिकली यहाँ पे maths and astronomy, mathematical and astronomical geography. तो आपको बहुत सारे जो यहाँ पे टॉपिक्स हैं वो एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नजर आ रहे हैं। कुल मिला के बताने की कोशिश की जा रही है, बताने की कोशिश ये की जा रही है कि आप किसी भी साइंस की बात कर लीजिए, किसी भी स्पेसिफिक पढ़ाई की बात कर लीजिए, वो इन वन फॉर्म और द अदर Geography के साथ तो जुड़ी ही हुई होगी। और यही चीज को यहाँ पे एलेबोरेट किया जा रहा है। अगर आप बात करो Physical Geography की जितनी भी ब्रांचेस हैं कहीं ना कहीं वो Natural साइंसेस के साथ जुड़ी हुई हैं। तो अगर आप Geography की बात करो, Physical Geography खासकर, तो वो जियोलॉजी के साथ तो जुड़ी है, मीट्रोलॉजी के साथ भी जुड़ी है, हाइड्रोलॉजी के साथ भी जुड़ी है, पेडोलॉजी के साथ भी जुड़ी है, geomorphology, climatology, oceanography, soil geography, ये सब आपस में एक दूसरे के साथ भी जुड़े हुए हैं, Natural साइंसेस के साथ भी जुड़े हुए हैं, Geography के साथ भी जुड़े हुए हैं। Biogeography की बात करो तो ये बॉटनी, जूलॉजी के साथ जुड़ी हुई है, इकोलॉजी ह्यूमन बींग्स के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है ना भाई। इकोलॉजी लोकेशन के हिसाब से बदलते जाएगा, बट अलग-अलग लोकेशंस पे ह्यूमन बींग्स इकोलॉजी के साथ एक पर्टिकुलर पैटर्न में कनेक्ट करते हैं, और इस पैटर्न को समझने के लिए Geography को समझना बहुत जरूरी है। फिर एक ज्योग्राफिकर, एक ज्योग्राफर बेसिकली जो Geography की स्टडी करता है, उसको मैथमेटिक्स और आर्ट आना भी जरूरी है, क्योंकि Geography विदाउट मैप्स इनकम्प्लीट है। तो अगर आपको Geography पढ़नी है तो आपको मैप्स के साथ डील करना है, मैप्स के साथ डील करना है तो मैप बनाना आना चाहिए, तो मतलब आपके पास आर्ट की प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, साथ साथ मैथमेटिक्स की प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए। Geography study of astronomical locations के साथ भी जुड़ा हुआ है, और लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स की पढ़ाई आप करोगे ही Geography के अंदर। शेप अर्थ का होता है जियोइड। जियोइड क्या नहीं होता है, मैं बता देता हूं क्या होता है। यहां पे देखिए, ये आपको दिख रहा है जियोइड। एक्चुअली में अर्थ हमारा ऐसा है, ठीक है ना भाई। ना अर्थ हमारा आप कह सकते हो एक प्रॉपर स्फीयर है, कुछ जगहों पे जो सरफेस है वो उठी हुई है, कुछ जगहों पे जो सरफेस है वो नीचे की तरफ दबी हुई है। ये हमारे अर्थ का ओरिजिनल लैंडफॉर्म है, जो कि इस फिगर में आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ रहा होगा। जियोइड यही होता है कि मतलब कहीं पे भी चीजें इवन नहीं है, ऊबड़ खाबड़ ऊपर नीचे उठा हुआ है हमारा अर्थ, इस फिगर से आपको देख के लगा होगा। तो बेसिकली अर्थ क्या है, एक जियोइड है। तो इस अर्थ को प्रॉपर तरीके से स्टडी करने के लिए मैप की स्टडी आनी चाहिए। तो मैथमेटिक्स तो आनी ही चाहिए, मैप भी आना चाहिए, लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड इन सब की बेसिक समझ आपको होनी चाहिए, ठीक है भाई। मैप क्या है, तो map is basically a two dimensional representation of the earth, ठीक है ना भाई। अब ऑब्वियस सी बात है, थ्री डायमेंशनल स्टडी तो हो नहीं पाएगी मैप में, मैप की अपनी कुछ खामियां हैं। मैप जब टू डायमेंशन में हम लोग पढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं थ्री डायमेंशन की चीजों को आपको टू डायमेंशन पर रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। तो ये जो जियोइड है, ये जियोइड आपका थ्री डायमेंशन में एग्जिस्ट करता है, बट इसको समझना टू डायमेंशन में है, तो इस जियोइड को आपको टू डायमेंशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा एक मैप पे बनाने के लिए, जिसपे आपको ग्राफिकल और मैथमेटिकल प्रोजेक्शंस दिखाने पड़ेंगे। और इन कार्टोग्राफिक और क्वांटिटेटिव टेक्निक्स को एग्जीक्यूट करने के लिए मैथमेटिक्स भी आनी चाहिए आपको, आपको स्टैटिस्टिक्स भी आनी चाहिए और आपको इकोनोमेट्रिक्स भी आनी चाहिए। उसके बाद अगर आप बात करो इकोनोमेट्रिक्स मतलब वो ब्रांच ऑफ इकोनॉमी जो मैथमेटिक मॉडल से डील करती है। फिर ये जो मैप्स है इसमें बनाने में कहीं ना कहीं आर्टिस्टिक इमेजिनेशन तो होती है, स्केचेस बनाना, दिमाग में मैप्स को स्टडी करना, cartography, cartography is basically the science of making maps, ये सब चीजें आपको चाहिए ही चाहिए। फिर बात करते हैं Geography की और सोशल साइंस की। अगर आप बात करो तो हर सोशल साइंस का इंटरफेस है Geography के साथ, ये हमने फिगर 1.1 में समझा। आप बोलोगे सोशल साइंस क्या होता है, तो ये एंथ्रोपोलॉजी, सोशियोलॉजी, साइकोलॉजी, ये सब सोशल साइंस के ही टाइप्स हैं। समझ गए भाई बात को? तो कहीं ना कहीं एक ब्रांच ऑफ Geography किसी ना किसी सोशल साइंस की ब्रांच से, या हो सकता है एक से ज्यादा सोशल साइंस की ब्रांच से, या एक सोशल साइंस की ब्रांच एक से ज्यादा Geography की ब्रांच से जुड़ा हुआ हो, और इससे हम लोग Geography और हिस्ट्री के बीच के रिश्ते को खंगालते हैं। किसी भी डिसिप्लिन को, किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ने के पीछे एक फिलॉसफी होती है। एक डिसिप्लिन के प्रेजेंस की जो सबसे बड़ी वजह है ना, वो है philosophy. Philosophy is the reason d'etre of that discipline. Reason d'etre मतलब उसकी एग्जिस्टेंस की वजह, कि अगर कोई डिसिप्लिन, कोई सब्जेक्ट प्रेजेंट है तो उस सब्जेक्ट को प्रेजेंट होने की वजह एक फिलॉसफी है, ठीक है ना भाई। और इस फिलॉसफी को समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो जो फिलॉसफी होती है ना, ये रूट प्रोवाइड करती है एक डिसिप्लिन की, and in the process of its evolution it also experiences a distinct historical process. तो फिलॉसफी एक डिसिप्लिन की रूट प्रोवाइड करती है, और एवोल्यूशन के प्रोसेस में ये जो आपकी फिलॉसफी है, it also experience distinct historical process, ठीक है भाई। तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे चीजें बहुत ज्यादा एक दूसरे के साथ कनेक्ट हो रही हैं। वो सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट के पीछे की फिलॉसफी और उस सब्जेक्ट के साथ जुड़ी हुई हिस्ट्री, ये तीनों आपस में एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड है, ठीक है भाई। तो आप कह सकते हो कि history of geographical thought as mother branch of geography is included universally in its curricula. तो जिस ज्योग्राफिकल सब्जेक्ट की आप बात कर रहे हो, हिस्ट्री में जो भी प्रकार की Geography थॉट उसके साथ जुड़ी हुई है, उसको ओवरऑल हम लोग होलिस्टिक तरीके से उसके करिकुला, करिकुला मतलब करिकुलम जहां से उस चीज को समझा जाता है, उसको एसोसिएट करके पढ़ते हैं। अगर आप सोशल साइंस की डिसिप्लिन की बात कर लो, सोशियोलॉजी की, पॉलिटिकल साइंस की, इकोनॉमिक्स की, डेमोग्राफी की, तो ये सोशल रियलिटी के अलग-अलग एस्पेक्ट्स को दिखाते हैं और ये अलग-अलग Geography की ब्रांच के साथ जुड़ते हैं, जैसे social geography, political geography, economic geography, population geography. मुझे पता है कि ये चीजें थोड़ी सी ट्रिकी हो रही हैं दोस्तों, पहला चैप्टर है, सीधे-सीधे आपके कोर्स के पर्सपेक्टिव से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं इसको जस्टिस के साथ, मतलब प्रॉपर तरीके से जस्टिस करके आपको चीजें समझा सकूं। फॉर एग्जाम्पल अब यहाँ पे बात करते हैं पॉलिटिकल साइंस की। तो पॉलिटिकल साइंस में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होगी, वो होगी टेरिटरी, वो टेरिटरी जहां पे एडमिनिस्ट्रेशन चलता है। दूसरा वहां पे जरूरी होंगे वहां पे लोग, उस टेरिटरी में रहने वाले लोग। दूसरा सोवरेनिटी, वहां उस टेरिटरी की जो भी सरकार है वो सरकार किस हद तक डिसीजन ऑटोनॉमस तरीके से ले पा रही है। वहीं पे अगर आप politicalgeography की बात करो तो politicalgeography डील करेगा किसके साथ? Study of the state as a spatial unit as well as people and their political behaviour. जैसे कि अब बात की जाए इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स डील करता है with basic attributes of economy. जैसे इकोनॉमी में प्रोडक्शन का प्रोसेस होता है, डिस्ट्रीब्यूशन का, एक्सचेंज का, कंजम्पशन का, तो इन सब चीजों के साथ इकोनॉमिक्स डील करता है, ठीक है। अब भाई इकोनॉमिक्स के भी अपने स्पैटियल एस्पेक्ट्स हैं। स्पैटियल एस्पेक्ट्स मतलब एक लोकेशन के साथ जुड़ी होती है इकोनॉमी भी। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इकोनॉमिक Geography की बात कर लो, तो इकोनॉमिक Geography में आपके स्पैटियल एस्पेक्ट्स ऑफ प्रोडक्शन काम आएंगे आएंगे। तो किसी एक पर्टिकुलर जगह का प्रोडक्शन क्या एक जगह पे हो सकता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल माइनिंग। अभी माइनिंग में कोयला अगर आपको खंगाल, खदान से निकालना है तो केवल उसी जगह से तो निकालोगे जहां पे कोयला प्रेजेंट होता है। तो ऐसा तो है नहीं कि कहीं पे भी खोदना शुरू कर दोगे और कोयला निकलना शुरू हो जाएगा। तो इकोनॉमिक Geography आ गई यहाँ पे।
क्योंकि यहाँ पे आपने Geography के साथ साथ इकोनॉमिक्स को जोड़ दिया, और इकोनॉमिक्स को जोड़ा तो इकोनॉमिक्स के सारे aspects, production, distribution, exchange, consumption, सब कुछ जुड़ गया। उसी प्रकार से पॉपुलेशन Geography जुड़ी होती है डेमोग्राफी से। आप जानते हैं डेमोग्राफी क्या होता है? डेमोग्राफी मतलब एक जगह पे कितने लोग रहते हैं, कौन-कौन से धर्म के लोग रहते हैं, भाई कितने मेन हैं, कितने फीमेल हैं, कितने ट्रांसजेंडर्स हैं। फिर अभी अगर आप मान लीजिए अफ्रीका में एक देश में चले जाओ इथोपिया, तो इथोपिया की अगर आप डेमोग्राफी की बात करोगे तो सिर्फ वहां पे धर्म और जेंडर नहीं देखा जाएगा, वहां यह भी देखा जाएगा कि इथोपिया की आबादी में कौन-कौन सी ट्राइब के लोग हैं और वो किस ट्राइब के कितने लोग हैं, कौन सी ट्राइब ज्यादा डोमिनेंट है। तो इस प्रकार की चीजें आ जाती हैं आपकी डेमोग्राफी की स्टडी में, और डेमोग्राफी की स्टडी बहुत हद तक पॉपुलेशन Geography के साथ जुड़ी हुई है। तो हमने देखा कि भाई जो Geography है उसका स्ट्रॉन्ग इंटरफेस है नेचुरल और Social Sciences के साथ। फिर it follows its own methodology of study which makes it distinct from others. भैया अपना ही तरीका है इसका स्टडी का। लेकिन Geography का एक ऑस्मोटिक रिलेशन है दूसरे डिसिप्लिन्स के साथ। ऑस्मोटिक रिलेशन मतलब ये दूसरे डिसिप्लिन्स ने कैसे ना कैसे करके घुस रहा है, इसकी अपनी कोई इंडिविजुअलिटी नहीं है। हो सकता है ऐसा कोई डिसिप्लिन हो जो कि सिर्फ अपनी इंडिविजुअलिटी के साथ एग्जिस्ट कर सके, वैसे तो ऐसा कोई डिसिप्लिन नहीं होता। Geography एक ऐसा डिसिप्लिन है जो सबके साथ घुल मिल के चलता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप हमारी बॉडी में सेल्स की बात करो तो सेल्स अलग-अलग हैं, इन सेल्स की मेम्ब्रेन्स अलग-अलग हैं, लेकिन जब ब्लड बहता है तो वो सारी सेल्स के थ्रू होता हुआ बहता है। कोई भी सेल में ऐसा नहीं कि भाई ब्लड नहीं बहेगा, समझ गया बात को। उसी प्रकार से Geography है, तो Geography सारे डिसिप्लिन्स में बहती हुई चलती है, आप उसको कहीं पे सेग्रीगेट नहीं कर सकते। और ज्योग्राफर्स अलग-अलग जो भी फंडामेंटल डिसिप्लिन है वहां जो भी इंफॉर्मेशन मिलती है उस इंफॉर्मेशन को एसिमिलेट करके ओवरऑल सिंथेसिस करके स्पेस की पढ़ाई को, Geography की पढ़ाई को स्पेटियल एनालिसिस के साथ जोड़ के करने की कोशिश करते हैं। इसमें मैप्स बहुत मदद करते हैं। ज्योग्राफर्स के जो सबसे बड़े दोस्त होते हैं ना, वो होते हैं maps. Maps are effective tools of geographers in which the tabular data is converted into visible form. एक टैबुलर डाटा को विजुअल फॉर्म में कन्वर्ट करके देखने का सबसे अच्छा तरीका मैप है। फिर बात करते हैं किसकी, branchesofgeography की। तो भाई branchesofgeography की बात की जाए तो Geography जैसा कि मैंने आपको बताया इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट ऑफ स्टडी है, तो बेहतर यह रहेगा कि आप Geography को भी सेग्रीगेट करके पढ़ो। अब आप जब Geography को सेग्रीगेट करके पढ़ोगे तो दो अप्रोचेस निकल के आती हैं। एक अप्रोच है सिस्टमैटिक अप्रोच, एक अप्रोच है रीजनल अप्रोच। सिस्टमैटिक Geography वाली अप्रोच जनरल Geography की है। इस अप्रोच को लेके आया था Alexander von Humboldt, German geographer है, 1769 से 1859 के टाइम पीरियड में एक्टिव थे। वहीं पे अगर आप रीजनल Geography की बात करो तो इसको डेवलप किया था एक और जर्मन ज्योग्राफर जो कि हम्बोल्ट के ही कंटेम्प्रेरी थे, उसी के समय पे एक्टिव थे, इनका नाम है कार्ल रिटर, 1779 से 1859 में एक्टिव थे। तो दोनों की अगर आप बात करो तो दोनों ज्योग्राफर्स ने, एक ने सिस्टमैटिक अप्रोच दी Geography की, एक ने रीजनल अप्रोच दी। सिस्टमैटिक अप्रोच दी अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने, और ये आपका कह सकते हो रीजनल अप्रोच दी किसने, कार्ल रिटर ने। हालांकि इन नामों को आपको रटने की जरूरत नहीं है, अगर आपका Geography ऑप्शनल है तो शायद आपको ये नाम रटने की जरूरत है, वैसे तो नाम रटने की जरूरत नहीं है कि किसने कौन कौन सी अप्रोच दी। अब बात करते हैं सिस्टमैटिक अप्रोच की, और सिस्टमैटिक अप्रोच में आपको Branches of Geography क्या है वो यहाँ पे दिखा रखी है। सिस्टमैटिक अप्रोच में physical, principles, philosophy, methods and techniques, humans, और किस प्रकार से सिस्टमैटिक अप्रोच ने Geography की अलग-अलग ब्रांचेस को तोड़ रखा है वो आप इस पर्टिकुलर फिगर में देख सकते हो। ठीक है, वापस आ जाते हैं जरा सिस्टमैटिक अप्रोच पे जो हम लोग पहले पढ़ रहे थे। तो भाई सिस्टमैटिक अप्रोच में होता क्या है कि पूरी दुनिया में जो भी फिनोमिना हो रहे हैं इसको एज अ कंसोलिडेटेड होल हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है ना, पूरी दुनिया में होने वाले फिनोमिना को हम लोग कंसोलिडेटेड होम पढ़ेंगे, उसके बाद उसमें से टाइपोलॉजीज और स्पैटियल पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर किसी को नेचुरल वेजिटेशन को समझना है तो सबसे पहले पूरी दुनिया में नेचुरल वेजिटेशन को समझा जाएगा, फिर पूरी दुनिया की नेचुरल वेजिटेशन को अलग-अलग भागों में तोड़ा जाएगा। तो इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट बताए जाएंगे, सॉफ्टवेयर कॉनिकल फॉरेस्ट बताए जाएंगे, मानसून फॉरेस्ट को आइडेंटिफाई किया जाएगा। तो पहले तो natural vegetation as a whole world में उसको स्टडी किया जाएगा कंसोलिडेटेड डाटा के साथ, फिर डाटा को छोटे-छोटे भागों में तोड़ा जाएगा। रीजनल अप्रोच में ऐसा नहीं होता। रीजनल अप्रोच में पहले आप रीजन से चालू करोगे, सिस्टमैटिक अप्रोच में पहले आप ओवरऑल पिक्चर को देख रहे थे और फिर उसको पिक्चर को छोटे भागों में तोड़ रहे थे। रीजनल अप्रोच में आपने दुनिया को पहले ही छोटे-छोटे रीजन्स में डिवाइड कर दिया हायरार्किकल लेवल पे, और अलग-अलग रीजन को स्टडी किया, और अलग-अलग रीजन को स्टडी करने के बाद नेचुरल पॉलिटिकल डेजिग्नेटेड रीजन्स के सारे फैक्टर्स को जितना ज्यादा मिला के दिखा सकते हैं दिखा दिया, और यूनिटी एंड डाइवर्सिटी दिखाने की कोशिश की। तो ये तरीका है यहाँ पे किसका किसका, सिस्टमैटिक रीजनल। सिस्टमैटिक में आपने पूरे इकट्ठे लॉट से शुरू किया, लॉट को छोटे-छोटे में तोड़ा। रीजनल अप्रोच में पहले आपने छोटे-छोटी चीजों को पहले पढ़ा और उसको फिर मिलाने की कोशिश की। Geography की बात करिए तो Geography में डुअलिज्म आता ही आता है। डुअलिज्म मतलब कि एक आइडेंटिटी के अंदर बहुत सारी अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स को खंगालना। ठीक है भाई, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप बात करो Physical Geography की, ठीक है, तो Physical Geography को अगर आप पढ़ते हो, ज्योग्राफर्स ने सबसे पहले Physical Geography को ही पढ़ना शुरू किया। जैसे जैसे Physical Geography को पढ़ना शुरू किया, ज्योग्राफर्स को यह पता चला कि भाई ये Physical Geography तो हम तभी पढ़ पा रहे हैं जब हम इस Physical Geography को ह्यूमन बींग्स के साथ कनेक्ट कर पा रहे हैं। तो ये ह्यूमन बींग्स Physical Geography में किस प्रकार से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, अलग-अलग प्रकार की Geography में इन ह्यूमन बींग्स का क्या रिस्पॉन्स है। तो भाई ह्यूमन बींग्स की अपनी एक अलग पढ़ाई निकल आई जिसको बोला गया Human Geography। तो पहले इंपॉर्टेंस दी गई Physical Geography को, फिर बाद में देखा गया कि Physical Geography की एग्जिस्टेंस तो तब है जब आप उसको ह्यूमन बींग्स के कंटेक्स्ट में पढ़ो। क्योंकि आप ह्यूमन बींग्स हो तभी उनकी पढ़ाई कर पा रहे हो, ह्यूमन बींग्स एग्जिस्ट करेंगे ही नहीं तो Geography वैसे होती रहेगी कि कौन पढ़ेगा उसको। तो भाई कहीं ना कहीं Physical Geography के साथ ह्यूमन बींग्स इंटीग्रल पार्ट है, कनेक्ट कर पा रहे हैं, ह्यूमन बींग्स भी पार्ट एंड पार्सल है नेचर के, कहीं ना कहीं उनका कल्चरल डेवलपमेंट Physical Geography के साथ जुड़ा हुआ है। तो भाई अब आपको Human Geography पढ़नी पड़ेगी जिसमें आपको ह्यूमन एक्टिविटी पर फोकस मारना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्या पता चला, यहाँ पे ये पता चला कि Physical Geography human Geography के साथ कैसे ना कैसे करके कनेक्ट कर रही है।
अब देखते हैं डिफरेंट BRANCHESOFGEOGRAPHY, और ये डिफरेंट BRANCHESOFGEOGRAPHY हम लोग सिस्टमैटिक अप्रोच के बेसिस पे देख रहे हैं, जिसमें सबसे पहले ब्रांच आती है आपकी Physical Geography। अगर आप बात करो Physical Geography में तो एक चीज होती है जियोमॉर्फोलॉजी। जियोमॉर्फोलॉजी क्या होता है? लैंड फॉर्म्स की स्टडी, लैंड फॉर्म्स कैसे इवॉल्व हुए, किस प्रोसेस से इवॉल्व हुए। दूसरा है क्लाइमेटोलॉजी। क्लाइमेटोलॉजी में एटमॉस्फेयर का structure, elements of weather and climates, इन सब चीजों को देखा जाता है। तीसरा है हाइड्रोलॉजी। हाइड्रोलॉजी में वाटर सरफेसेस को, भैया सरफेस ऑफ वाटर पे भी जो भी oceans, lakes, rivers, water bodies की स्टडी, ये हाइड्रोलॉजी से जुड़ी हुई है। सॉइल Geography में भाई सॉइल कैसे बनता है, सॉइल के कितने प्रकार होते हैं, उसका फर्टिलिटी स्टेटस किस हिसाब से डिपेंड करता है, किस जगह पे सॉइल कितनी तादाद में किन फैक्टर्स की वजह से मिलते हैं, ये सब आ जाता है आपका सॉइल Geography में। वहीं पे अगर आप humangeography की बात करो तो humangeography में पहले आती है सोशल कल्चरल Geography। तो भाई एक सोसाइटी में लोग कैसे रहते हैं, जगह बदलने के साथ वहां का कल्चर कैसे बदल जाता है, वहां का सोशल सेटअप कैसे बदल जाता है, ये सोशल कल्चरल Geography में पढ़ा जाता है। फिर population and settlement Geography, rural urban दोनों की अलग होती है, तो ये पॉपुलेशन ग्रोथ को स्टडी करता है, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन को, डेंसिटी को, सेक्स रेशियो को, माइग्रेशन को, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर को। सेटलमेंट Geography भी इसके अंदर ही आती है। फिर आती है इकोनॉमिक Geography। तो एक जगह पे रहने वाले लोग कौन-कौन सी इकोनॉमिक एक्टिविटी इन्वॉल्व हैं, एग्रीकल्चर में है, इंडस्ट्री में है, टूरिज्म में है, ट्रेड, ट्रांसपोर्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ है, ये देखते हैं। और फिर हिस्टोरिकल Geography। अगर आप Geography को हिस्ट्री के साथ जोड़ दो और ये देखो कि कैसे हिस्टोरिकल एक्सपीरियंसेस Geography पे डिपेंडेंट है और कैसे आज की डेट में भी जो चेंजेस हो रहे हैं हिस्ट्री में, जो आगे आने वाले समय में हिस्टोरिकल हो जाएंगे, वो भी कैसे ना कैसे करके Geography के साथ ही जुड़े हुए हैं। फिर फाइनली आप यहाँ पे बात करो किसकी, politicalgeography की। तो politicalgeography में पॉलिटिकल इवेंट्स के साथ Geography को जोड़ना, ठीक है भाई। तो एक कंट्री के दूसरे कंट्री के साथ क्या रिलेशन चल रहे हैं, तो इंटरनेशनल रिलेशंस में आपकी politicalgeography इन्वॉल्व हो जाती है। तो भाई किसी एक पर्टिकुलर कंट्री में Geography के चलते एक मिनरल और ज्यादा है और दूसरी कंट्री में मिनरल और कम है, तो पहली कंट्री दूसरी कंट्री की मदद करेगी, तो इंटरनेशनल डेवलप, रिलेशंस डेवलप होंगे। ये किसके साथ जुड़ा हुआ है? politicalgeography के साथ जुड़ा हुआ है। समझ गया बात को? तो ये इसमें बेसिक फिनोमेना है। फिर तीसरी चीज पे आ जाते हैं। अब तक हमने दो Geography देखी है, Physical Geography देखी है, दूसरी हमने humangeography देखी। तीसरी देखते हैं biogeography। Biogeography मतलब जब आप Physical Geography और humangeography को आपस में मिला देते हो तो बन जाती है biogeography। Biogeography में जो सबसे पहला स्पेसिफिक आप कह सकते हो स्पेशलाइजेशन है वो प्लांट Geography। तो नेचुरल वेजिटेशन अपने हैबिटेट में किन किन जगहों पे कैसे फैला हुआ है, ये आप प्लांट Geography में पढ़ते हो। फिर बात करते हैं जू Geography की। जू Geography में हम लोग स्पैटियल पैटर्न्स और geographic characteristics of animals and habitats पढ़ते हैं। इकोलॉजी, इकोसिस्टम, हैबिटाट्स और उन हैबिटाट्स में स्पेशीज कैसे परफॉर्म करती हैं, इसके बारे में पढ़ाई होती है। इन्वायरमेंटल Geography में क्या होता है कि भाई दुनिया भर की इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम जैसे लैंड डिग्रेडेशन, पॉल्यूशन और जो भी भाई इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज है उनका कंजर्वेशन, ये एनवायरमेंटल Geography में आ जाता है। फिर भाई ये तो हो गई सिस्टमेटिक अप्रोच पे Geography की ब्रांचेस। रीजनल अप्रोच पे Geography की ब्रांचेस कैसे होती हैं? तो भाई रीजनल स्टडीज होती है, तो macro study, meso study, micro study, regional planning, तो कंट्री लेवल पे प्लानिंग, रूरल और टाउन लेवल पे planning, urban planning, regional development, regional analysis और रीजनल एनालिसिस के ये सब पार्ट। इतना आपको घुसने की जरूरत नहीं है। हाँ, ये अलग बात है कि भाई अगर आप Geography मेंस अपना सब्जेक्ट लेके चल रहे हो तो आपको थोड़ा यहाँ पे घुस के पढ़ना पड़ेगा। अगर आप रीजनल Geography के हिसाब से क्लासिफिकेशंस देख रहे हो तो ये फिगर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। रीजनल अप्रोच के हिसाब से जो ब्रांचेस हैं वो है regional studies, regional development, regional analysis और रीजनल प्लानिंग। ठीक है भाई, इसमें field survey method, geo informatics, GIS, GPS, remote sensing, ये सब इसी में ही आता है। तो कुल मिला के आपने यहाँ पे देखा कि भाई डिसिप्लिन को बांटने के अपने अपने तरीके हैं, सिस्टमैटिक अप्रोच है, रीजनल अप्रोच है। काफी हद तक सिस्टमैटिक अप्रोच को हम लोग इन्वॉल्व करते हैं पढ़ाई के समय पे, हालांकि रीजनल अप्रोच भी नहीं हटती है। आप समझ सकते हो geographical information system, global positioning system, ये कितना इंपॉर्टेंट है इन सब चीजों को समझने के लिए, रिमोट सेंसिंग वगैरह। और एक बात और बता दूं, Geography की जो पढ़ाई होती है ना वो स्टैटिक नहीं है, किसी भी डिसिप्लिन की पढ़ाई स्टैटिक नहीं है। जैसे जैसे वो डिसिप्लिन ग्रो करेगा उस डिसिप्लिन के अंदर जो आइडियाज हैं, प्रॉब्लम्स हैं, मेथड्स हैं, टेक्निक्स हैं, ये भी ग्रो करेंगी। जैसे कि पहले मैनुअल कार्टोग्राफी होती थी, हाथों से मैप बनाए जाते थे, अब कंप्यूटर से मैप बनाए जाते हैं। तो कहीं ना कहीं ज्योग्राफिकर्स जो मैप बना रहे हैं उनको वो डिजिटल कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, या फिर उनके साथ कोई ऐसा बंदा बैठना चाहिए जिसको वो चलाना आता हो। फिर आज की डेट में टेक्नोलॉजी बहुत हद तक आगे बढ़ रही है। टेक्नोलॉजी के चलते ज्योग्राफिकर्स के सामने बहुत heavy amounts of data available है, जिससे ज्योग्राफर्स अपनी एनालिसिस को करते हैं। इंटरनेट पे बहुत सारे एक्सटेंसिव इंफॉर्मेशन है, इस इंटरनेट की इंफॉर्मेशन का प्रयोग करके Geography को ज्यादा पढ़ा जा सकता है। फिर भाई जीआईएस, ज्योग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम, जो कि रीजनल अप्रोच का पार्ट है, ज्योग्राफिकल पोजिशनिंग सिस्टम जो कि रीजनल अप्रोच का पार्ट है, इसने भी कहीं ना कहीं आपका Geography की स्टडी को बढ़ा दिया। तो internet, GIS, GPS, technology, digital cartography, ये कहीं ना कहीं रीजनल अप्रोच पे बेस्ड है। समझ गए बात को? तो ये सब चीजें हैं। रीजनल अप्रोच और सिस्टमेटिक अप्रोच का एक बेसिक आइडिया तो मैंने आपको दे दिया, बहुत ज्यादा डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं है। ठीक है भाई, तो कहीं ना कहीं ये जो रीजनल अप्रोच है ना Geography को तोड़ने की, इसमें एक बहुत कॉम्प्रिहेंसिव फॉर्मेट है अलग-अलग branchesofgeography का, और यहाँ पे टेक्नोलॉजी को बहुत घुसेड़ा जाता है, खासकर रीजनल अप्रोच में टेक्नोलॉजी को बहुत, जो भी सेग्रीगेशन हुआ है ना वो भी टेक्नोलॉजी के हिसाब से हुआ है। और कहीं ना कहीं रीजनल अप्रोच ऐसी अप्रोच है जिसमें आगे आने वाले समय में और क्लासिफिकेशन हो सकता है और नए-नए ग्रुप्स बन सकते हैं। फाइनली बात करते हैं physical Geography और उसकी इंपॉर्टेंस की। इस चैप्टर जिसको हम पढ़ रहे हैं, एक्चुअली इस किताब का नाम है फंडामेंटल्स ऑफ Physical Geography। सबसे पहले तो आपको समझना पड़ेगा कि अगर आप फंडामेंटल्स ऑफ Physical Geography पढ़ रहे हो तो इस Physical Geography में आप पढ़ने क्या-क्या वाले हो। वैसे तो मैंने आपको बताया कि Physical Geography की अगर बात की जाए तो उसमें क्या-क्या पार्ट्स आते हैं। यहाँ पे देखिए, अभी आपके साथ डिस्कस किया है थोड़ी देर पहले।
ये रही Physical Geography. तो geomorphology, climatology, hydrology, soil geography, ये सब हम लोग Physical Geography में पढ़ने वाले हैं। उसके साथ साथ हम लोग Physical Geography में क्या क्या पढ़ने वाले हैं, मतलब बेसिकली उसके साथ साथ क्या उसी का सब पार्ट मैं आपको बताने वाला हूँ। तो Physical Geography में हम लोग पढ़ेंगे भाई कि लिथोस्फीयर के टाइप्स, तो लिथोस्फीयर में लैंड फॉर्म्स, ड्रेनेज, रिलीफ और फिजियोग्राफी। एटमॉस्फेयर, तो एटमॉस्फेयर के कंपोजिशन क्या है, उसका स्ट्रक्चर, एलिमेंट्स क्या क्या है, ठीक है भाई। वेदर और क्लाइमेट कैसे चेंज होते हैं, temperature, pressure, wind, precipitation, climatic types का Geography पे क्या फर्क होता है, एक्चुअली में Geography में इनका क्या रोल है। हाइड्रोस्फीयर, तो समुंदर, sea, lakes, associated water land form, ये भी आपका Physical Geography में आएगा। बायोस्फीयर, तो जो भी लिविंग लाइफ फॉर्म्स हैं, चाहे ह्यूमन बींग्स हो चाहे जानवर हो, ये भी आपके Physical Geography में आएंगे। तो ये food chain, ecological parameters, ecological balance, इनके ऊपर मैंने पहले भी बहुत वीडियो बनाई है, उन वीडियो का रेफरेंस मैं यहाँ पे आपको पढ़ाते वक्त दूंगा। मैं आपको बता दूंगा कि आपको कौन कौन सी चीज़ें रिवाइज करनी है। फिर सॉइल को बनाने में जो पेडोजेनेसिस का प्रोसेस है इसको भी समझेंगे, देखेंगे कि सॉइल को बनने में उनके parent rock, climate, biological activity और टाइम किस प्रकार से रोल प्ले करते हैं, कैसे सॉइल ज़्यादा मैच्योर होता है, कैसे सॉइल प्रोफाइल्स डेवलप होती हैं। फिर भाई लैंड फॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे जो कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के लिए प्रॉपर जगहें देती हैं, कैसे प्लेन्स का इस्तेमाल एग्रीकल्चर का होता है, प्लेट्यूज में फॉरेस्ट डेवलप होते हैं, मिनरल्स डेवलप होते हैं, माउंटेन्स में pastures, forest, tourist spots develop होते हैं, रिवर के सोर्सेस क्या क्या हैं, कैसे क्लाइमेट हमारे रहने के तरीके को, कपड़े पहनने के तरीके को, खान पान के तरीके को बदलता है, कैसे क्लाइमेट का इफेक्ट हमारे वेजिटेशन पे, क्रॉपिंग पैटर्न पे, लाइफ स्टॉक फार्मिंग पे, इंडस्ट्रीज पे जाता है। फिर ह्यूमन बींग्स ने ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है जिसके चलते क्लाइमेटिक एलिमेंट्स भले ही बदल रहे हो, वो रिस्ट्रिक्टेड स्पेस में अपने रिस्ट्रिक्टेड स्पेस में, एक लिमिटेड स्पेस में अपनी क्लाइमेटिक कंडीशंस को बदल रखते हैं। तो भले ही बाहर भीषण गर्मी हो रही हो, 45 डिग्री का टेम्परेचर हो दिल्ली में, बट अंदर आप मस्त एसी के 15 डिग्री सेंटीग्रेड के टेम्परेचर में बैठे होगे। तो ये सब चीजें हैं दोस्तों यहाँ पे। फिर भाई टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन की भी यहाँ पे बात करेंगे कि कैसे टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन फॉरेस्ट की डेंसिटी को मेंटेन करते हैं, ग्रासलैंड की क्वालिटी को मेंटेन करते हैं, कैसे मानसून और रेनफॉल एग्रीकल्चर के रिदम को सेट करता है, कैसे प्रेसिपिटेशन बारिश की वजह से ग्राउंड वाटर एक्विफर्स रिचार्ज होते हैं जिनको एग्रीकल्चर और डोमेस्टिक यूज के लिए प्रयोग किया जाता है। तो ऐसे बहुत सी चीजें हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। ओशंस मिनरल रिसोर्सेज में रिच हैं, कैसे ओशंस को खंगाला जा रहा है, कैसे मैंगनीज नॉडल्स की डीप सी माइनिंग हो रही है ओशनिक बेड से, सॉइल्स रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, कैसे ये अपने आप को रिजुविनेट करते हैं और कैसे ये हमारे सामने इकोनॉमिक एक्टिविटी में बहुत मेजर रोल कर, करते हैं। ये सब चीजें हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश कर रहे हैं। दो और डेफिनेशन दी गई है व्हाट इज Geography की। एक है रिचर्ड हार्टशोर्न की, ये क्या बोल रहे हैं, Geography is concerned with the description and explanation of areal differentiation of the earth surface. Hettner बोल रहे हैं Geography studies the difference of phenomena usually related in different parts of earth surface. इन सब डेफिनेशंस को देख के आपको यही पता चल रहा है कि Geography को एक बहुत ब्रॉड पर्सपेक्टिव में यहाँ पे दिखाने की कोशिश की जा रही है। आगे अगर आप बात करो तो Physical Geography की जो स्टडी है, it is emerging as a discipline of evaluating managing natural resources. ठीक है भाई, Physical Geography अभी भी कहीं ना कहीं इवॉल्व कर रहा है, नेचुरल रिसोर्सेज को कैसे मैनेज करना है, इनको कैसे स्टडी करना है, फिजिकल एनवायरनमेंट और ह्यूमन बींग्स के रिलेशन को कैसे खंगालना है, ये भी देखता है आपका physical geography. Physical environment resources provide करता है, उन रिसोर्सेज को ह्यूमन बींग्स यूटिलाइज करते हैं ताकि उनका इकोनॉमिक और कल्चरल डेवलपमेंट हो जाए। इन सब चीज़ों को कैसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ इस्तेमाल की भी किया जाए और इकोलॉजिकल इम्बैलेंस को भी ना बिगड़ने दिया जाए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो, ये सब चीज़ें Physical Geography में समझने की कोशिश की जाएंगी। तो ये था पूरा एनालिसिस दोस्तों। चैप्टर नंबर 1 खत्म होता है, जल्दी आपके सामने चैप्टर नंबर 2 लेके हाजिर होऊंगा। Thank you for watching friends, have a great day. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Good bye.